नमस्कार, मैं vishnu sharma आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर एक बहुत ही अच्छी स्टोरी, बहुत सारे नए नए वर्ड्स के साथ यहाँ पर आया हूँ। आज की स्टोरी का टाइटल है डिवोटेड सन्स। डिवोटेड यानी क्या होता है? भक्त या फिर समर्पित। सन्स यानी बेटे, समर्पित बेटे जो अपने माता पिता के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते, जो बोलते वो करते, हर बात मानते, उसे हम डिवोटेड कहते हैं। भक्त, भक्त बेटे ऐसे बोल सकते हैं। डिवोटेड का मतलब होता है समर्पित कर देना। चलिए देखते हैं क्या हुआ, कैसे हुआ। बहुत ही अच्छी स्टोरी, मुझे तो बहुत पसंद आई। लॉन्ग अगो, लॉन्ग अगो का मतलब क्या होता है? काफी समय पहले, उसे लॉन्ग अगो बोलते हैं, काफी समय पहले। There lived an ascetic Brahmin in Dwarkapuri. There lived रहता था, ठीक है। एन एक असेडिक, देखिए टी लिखा हुआ लेकिन ड उच्चारण यहाँ पे करना है, असेडिक ऐसे पढ़ते हैं। इसका मतलब क्या होता है? तपस्वी, मुनि, ऋषि मुनि, तपस्वी असेडिक कहते हैं। एक तपस्वी ब्राह्मण रहता था इन यानी में द्वारकापुरी, द्वारकापुरी में रहता था। His name was Shiva Sharma, उसका नाम शिव शर्मा था, ठीक है। शिवा, वेदा, यजना, धर्मा ऐसे लिख देते, लेकिन एक्चुअल में धर्म, वेद, शिव ऐसे रहता है। रामा, कृष्णा, राम कृष्ण, ए ए जोड़ देते हैं कंप्लीट करने के लिए, <clears throat> ठीक है। हिंदी नाम में लास्ट को कंप्लीट करने के लिए ए जोड़ देते हैं, बट ऐसे नहीं है। विवेकानंदा ऐसे बोल देते हैं, बट विवेकानंद है, तो हम इसे शिव शर्मा ही पढ़ेंगे, लिखा वाले शिवा है, ठीक है। तो उसका नाम क्या कहता है? शिव शर्मा ब्राह्मण का नाम। He had five sons, he had यानी उसके थे, फाइव सन्स पांच बेटे थे। नेम्ड नामक नाम के, यज्ञ शर्मा, यज्ञ यानी यज्ञ भी होता है, ठीक है, लेकिन यज्ञ नहीं पढ़ेंगे। यज्ञ शर्मा, वेद शर्मा, देखिए वेदा लिखे वेद पढ़ेंगे। धर्मा शर्मा यानी धर्म शर्मा, विष्णु शर्मा और विष्णु शर्मा, ये मेरा नाम भी आ गया यहाँ पे। एंड सोमदत्ता शर्मा और सोमदत्त, इसे सोमदत्त पढ़ेंगे, ठीक है, सोमदत्त शर्मा। ये पांच उनका नाम है बेटों का, है ना, एक दो तीन चार पांच। All the five sons were very obedient to their father. सभी पांच बेटे, वर यानी थे, वेरी यानी बहुत, ओबीडिएंट मतलब क्या होता है? आज्ञाकारी, बात मानने वाले से आज्ञाकारी बोलते हैं। टू देयर यानी अपने पिता, अपने पिता के लिए आज्ञाकारी थे, जो बोलते थे वो करता था, करते थे। They served their father well. Way served यानी क्या होता है? सेवा देना, सेवा करना। देयर यानी अपने फादर का, वेल यानी अच्छी तरीके से, अच्छे से अपने पिता की सेवा करते थे। और they followed his order at any cost. They यानी वे, फॉलोड यानी फॉलोड करना यानी क्या होता है? उस बात को मानना, अनुसरण करना। इन सॉरी हिज ऑर्डर्स, उसके आज्ञा की, एट एनी कॉस्ट यानी किसी भी कीमत पर उनकी आज्ञा को मानते ही थे।
वन डे शिव शर्मा, एक दिन Shiv Sharma decided to test his son, decided ने फैसला लिया, टू टेस्ट यानी परीक्षा लेना, his sons यानी अपने बेटों की, फॉर देयर डिवोशन उनके डिवोशन यानी भक्ति, फेथफुलनेस यानी होती ईमानदारी, एंड ओबीडियंस यानी आज्ञाकारिता। ये सबको चेक करने के लिए क्या है वास्तव में सच में कर पाएंगे, थोड़ी बहुत बात तो सब मान लेते, कुछ ऐसे टेस्ट लेता हूं कि देखता हूं क्या बात मानेंगे। He was gifted with, he was यानी वह थे, गिफ्टेड यानी उसे उप-, उसे, अ, मतलब आशीर्वाद में मिला था, उपहार मिला हुआ था, विथ यानी से, किससे, इस यहाँ पे देखिए स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिटी का मतलब क्या होता है, आध्यात्मिकता। And had acquired supernatural power, और हैड यानी उनके पास था, एक्वायर्ड यानी प्राप्त था, सुपरनैचुरल पावर का मतलब होता है अलौकिक शक्तियां, तो उन्हें ये किन्हें वो जो शिव शर्मा है उन्हें ये सब चीज प्राप्त था, अलौकिक शक्तियां, जादू मंत्र जो बोलते हैं ना उस टाइप से। He showed an alluce, sorry, illusory incident, he showed और उसने दिखाया, एन एक अलूजरी, ऐसे इलूजरी नहीं पढ़ेंगे, अ ऐसे उच्चारण, अलूजरी का मतलब क्या होता है, अलूजरी का मतलब होता है काल्पनिक घटना, अलूजरी इंसिडेंट काल्पनिक घटना दिखाया, मतलब ऐसे एक सही का घटना नहीं दिखाया, ऐसे एक कल-, कल्पना कर, इमेजिन कर ली कि ऐसे ऐसे होगा, उन्हें दिखा दिया बच्चों को, प्रोजेक्टर में दिखाते ना वैसे जादू था उनको, ताकत था, अलौकिक शक्तियां, तो उन्हें एक दिखा दिया कि ऐसे ऐसे हो रहा है। टू हिज सन्स, अपने बेटे को दिखाया। His सन सॉ, उसके बेटों ने देखा, दैट कि their mother had high fever, उनके, सॉरी, उनके माँ को हैड यानी था, हाई फीवर यानी बहुत तेज बुखार था। Which kept on increasing, which यानी जो, केप्ट ऑन यानी लगातार, इंक्रीजिंग बढ़ रहा था, बढ़ते जा रहा था, यानी ऐसे वो दिखा रहे हैं, एक्चुअल में ऐसे नहीं हो रहा था, पर उनको ऐसे दिखाया कि उनके बेटे को लगे कि हाँ सच में ऐसे हो रहा है। At last their mother died, at last यानी अंत में उसकी माँ मर गई, उसकी माँ की मृत्यु हो गई। Seeing this all the sons, seeing यानी देखकर, दिस यानी ऐसा, ऑल द सन्स सभी बेटों ने क्या किया, वेंट गए, टू देयर फादर अपने पिता के पास गए। तो पिताजी ने सबके, सबको ऐसे सपना जैसा दिखा दिया कि माँ को बुखार आ रहा है, ये हो रहा है, मतलब ऐसे उसे दिखा दिया कि सच में माँ को बुखार आ रहा है, माँ मृत्यु हो गई, वो ऐसी सच में मानी थी उसकी, ऐसे दिखा दिया। तो वो सबको लगा कि सही में माँ को बुखार आ गया और वो मृत्यु हो गई माँ की, और अपने पिताजी के पास गए एंड आस्क्ड और पूछा, what should we do now as our mother is dead. What should क्या करना चाहिए, चाहिए, वी डू हमें क्या करना चाहिए, डू यानी करना, नाउ अब, एज क्योंकि, आवर मदर इज डेड हमारी माँ की मृत्यु हो गई है, तो हमें क्या करना चाहिए। शिवा शर्मा सेड, शिव शर्मा ने कहा, टू हिज एल्डर सन अपने बड़े बेटे को, एल्डर यानी बड़ा, यंगर यानी छोटा, Cut the body into pieces, cut the body यानी शरीर को काट दो, इनटू पीसेस यानी टुकड़ों में काट दो, यानी अपनी माँ के शरीर के टुकड़ों में काट दो। And throw them to different direction, और थ्रो यानी फेंक दो, देम यानी उन्हें, डिफरेंट यानी अलग अलग, डायरेक्शन यानी दिशाओं में, अलग अलग दिशाओं में फेंक दो। ही ओबेड हिज फादर, और उसने क्या किया, ओबेड यानी आज्ञा मानी, हिज फादर अपनी, अपने पिता की आज्ञा मानी, बात मानी। सोचिए किसी को बोलेंगे कि भले माँ जीवित नहीं है लेकिन बोलेंगे टुकड़े टुकड़े करके अलग अलग दिशाओं में फेंक दो, तो सोचिए, लेकिन उसने बात मानी क्योंकि भाई आज्ञाकारी थे, जो बोलते थे उसके पिताजी करते थे। और उसके बाद क्या हुआ, देन फिर, हाँ इसके बाद देखिए यहाँ पे Shiva Sharma said to his second son, Shiv Sharma ने कहा अपने दूसरे बेटे से, टू किसे कहा, कहा गया, टू प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। तो उसने अब अपने दूसरे बेटे से कहा, योर मदर इज डेड, तुम्हारी माँ क्या है, मर गई है, उसकी मृत्यु हो गई है। I can not live without a women, I can not, मैं कैन नॉट यानी नहीं सकता, लिव यानी जी, मैं जी नहीं सकता, विदाउट यानी बिना, अ वुमेन एक औरत के बिना मैं नहीं जी सकता, यानी मुझे औरत चाहिए। I have seen a beautiful lady, I have seen मैंने देखा है, प्रेजेंट परफेक्ट tense हैव या हैज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो सी सॉ सीन, तो देखिए सी का थर्ड फॉर्म सीन हो गया। तो यदि हैव या हैज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो प्रेजेंट परफेक्ट दिया है, लिया है, चुका है, चुकी है। आई हैव सीन मैंने देखा है, अ ब्यूटीफुल लेडी एक सुंदर औरत को, ठीक है। Bring her to me, bring यानी लाओ, हर यानी उसे, टू मी यानी मेरे पास उसे लाओ। After taking the address, after यानी के बाद, टेकिंग यानी लेने के, द एड्रेस यानी पता लेने के बाद, फ्रॉम द फादर पिताजी से, है ना, पिताजी से पता लेने के बाद, ही वेंट टू हर वह गया, टू हर यानी उसके पास, देखिए पास के लिए नियर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन टू हर यानी ऐसे होता है उसके पास गया, ऐसे उसके पास गया। And expressed his father's desire, expressed यानी बोलते हैं कि हम, अ, क्या करते हैं, एक्सप्रेस करना यानी कि उसे बताना, ठीक है, अ, उनकी जो भावना है उसे सामने उजागर करना, तो उसने एक्सप्रेस किया, बताया हिज फादर डिजायर अपने पिता की इच्छा को, टू हर उसके सामने कि भाई मेरे पिताजी की ऐसे ऐसे इच्छा थी तो ये ये बात है, आपसे शादी करना चाहते हैं। She was a divine lady, वह थी, अ डिवाइन यानी होता है एक दिव्य, दिव्य औरत थी बहुत ही। शी सेड उसने कहा, योर फादर इज ओल्ड, तुम्हारे पिताजी बूढ़े हैं, ओल्ड यानी होता है बूढ़ा, पुराना भी होता है लेकिन ओल्ड यानी बूढ़ा भी होता है। एंड सफरिंग फ्रॉम डिसीजेस, और सफरिंग यानी गुजर रहे हैं, भोग रहे हैं, फ्रॉम यानी से डिसीज, सॉरी डिसीज लिखा हुआ है, डिसीज का मतलब क्या होता है, यहाँ पे हम बोलेंगे बीमारियां, है ना, उसे डिसीज कहते हैं, तो सफरिंग फ्रॉम डिसीजेस, है ना, क्योंकि ई एस भी लगा है, मैं देखा नहीं था, डिसीज है, बहुत सारी बीमारियों से ग्रस्त है। सफर यानी होता है भोगना, ग्रस्त होना, तो बीमार है वो। I can not marry him, I can not, मैं नहीं कर सकता, मैरी यानी शादी, हिम यानी उनसे, मैं उनसे विवाह नहीं कर सकती, मैं उनसे शादी नहीं कर सकती। यू आर यंग, तुम जवान हो, आर्यन है, तुम जवान हो, एंड हैंडसम, और खूबसूरत हो, सुंदर दिखते हो। I will be happy to marry you, I will be, मैं हो जाऊंगी, हैप्पी यानी खुश, टू मैरी यू, मैं तुमसे शादी करके क्या हो जाऊंगी, खुश हो जाऊंगी, खुश रहूंगी। I will fulfil all your desire, I will fulfil, मैं पूरी करूंगी, ऑल यानी तुम्हारी, सॉरी ऑल यानी सभी, योर यानी तुम्हारी, डिजायर्स यानी इच्छाओं को, मैं तुम्हारी हर इच्छाओं को पूरी कर दूंगी, तुम मुझसे शादी कर लो। वेदा शर्मा रिप्लाइड, वेद शर्मा ने जवाब दिया, you are like my mother, you are आप हो, लाइक यानी जैसे, माई मदर आप मेरी माँ के जैसे हो। I can not commit this sin, I can not मैं नहीं कर सकता, कमिट यानी करना, दिस सिन यानी यह पाप, मैं यह पाप नहीं कर सकता। My father likes you so please come with me, मेरे पिताजी लाइक्स यानी पसंद करते हैं, ता है ते हैं, क्योंकि एस या एस लगा है थर्ड पर्सन के साथ, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट tense, ता है ती है, प्ले का प्लेस हो जाता, रन का रन्स हो जाता है, ऐसे। मेरे पिता है ना आपको पसंद करते हैं, सो इसलिए प्लीज कृपया कम विथ मी, मेरे साथ चलिए, टू माई फादर मेरे पिताजी के पास, एंड मेक हिम हैप्पी और उसे खुश कर दीजिए, है ना, पिताजी के साथ चलिए और उन्हें क्योंकि आपसे विवाह करना है तो उनसे शादी कर लीजिए, खुश कर दीजिए। I will give you anything you wish for this, I will give मैं दूंगा, यू यानी तुम्हें, एनीथिंग यानी कुछ भी, you wish यानी जो तुम्हारी इच्छा हो, फॉर दिस इसके लिए आपको जो चाहिए, जो भी इच्छा है मैं दूंगा दूंगा। She said उसने कहा, I want to see all the gods, मैं चाहती हूं, सी यानी देखना, ऑल द गॉड्स यानी मैं सभी, है ना, सभी देवताओं भगवान को देखना चाहती हूँ। ही शोड हर, उसने दिखाया, हर यानी उसे, all the gods by his supernatural power, अपनी अलौकिक शक्तियों के द्वारा उसने सभी भगवान को दिखा दिया। उसे, उनके पास शक्ति थी ना वैसी, सभी भगवान को दिखा दिया, लो सब भगवान को देख लो। बट then she said, लेकिन उसके बाद उसने कहा, what have I to do with the gods, what have I to do, मैं क्या करूंगी, है ना, मैं यानी मुझे क्या करना है इन भगवान के साथ, भगवान के साथ मैं क्या करूंगी। इफ यू वांट मी, यदि तुम मुझे चाहते हो, फॉर योर फादर, अपने पिताजी के लिए, देन तब give me your head, give me मुझे दो, योर यानी तुम्हारा, हेड यानी सिर, मुझे तुम्हारा सिर दे दो, मुझे तुम्हारा सिर चाहिए, यदि तुम अपने पिताजी के लिए चाहते हो मुझे तो अपना सिर दो। The face of Veda Sharma glowed, face यानी चेहरा, वेदा शर्मा ने वेद शर्मा का चेहरा, ग्लोड यानी चमक उठा, विद जॉय खुशी से, एंड ही सेड और उसने कहा, टुडे आज, आई हैव गॉट मुझे मिला है, present perfect tense, The opportunity, opportunity यानी मौका मिला है, टू सेक्रीफाइस माई लाइफ, मेरे जीवन को बलिदान करने का, मेरे जीवन का त्याग करने का मुझे मौका मिला है। देखिए खुश हो रहा है वो, ये नहीं कि अरे सिर मांग रहा है मर जाऊंगा ये वो नहीं, खुश हो गया कि मुझे मौका मिला है अपने पिताजी के लिए बलिदान करने का। फॉर द पर्सन यानी उस व्यक्ति के लिए, हु गेव जिसने दिया, गिव का गिव हो गया दिया, बर्थ टू मी जिसने मुझे जन्म दिया, उसके लिए मुझे अपना जान देने का मौका मिल रहा है, तो खुश हो गया। I am ready to do anything, मैं तैयार हूं, टू डू यानी करने के लिए, एनीथिंग यानी कुछ भी, फॉर हिज प्लेजर उसकी खुशी के लिए, यानी पिताजी की खुशी के लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूं। Then he cut his head, cut head off with a sword, तब ही कट उसने काटा, हिज हेड ऑफ यानी सिर अलग कर देना, तो ऑफ के यूज किया, विथ अ स्वॉर्ड, स्वॉर्ड यानी होता है तलवार, तो तलवार से अपने सिर को अलग कर दिया। देखिए उसे हेड ऑफ कहते हैं, सिर को अलग कर देना। The women took the head, है ना, उस औरत ने, टुक यानी लिया, टेक का टुक हो गया, second form past perfect, past indefinite tense में, जिसे सिंपल tense भी कहते हैं। सिर को लिया, एंड रीच्ड शिवा शर्मा, और पहुंचा, शिव शर्मा के पास पहुंचा। Seeing the head of Ved Sharma, seeing यानी देखकर, वेद शर्मा को, है ना, वेद, वो क्या शिव शर्मा के पास पहुंचा और वेद शर्मा का सिर को देखकर हिज ब्रदर्स उसके भाई सेड, कहा, उनके भाइयों ने कहा, ओह अरे, our brother was very lucky, हमारा भाई बहुत किस्मत वाला था, क्या था, भाग्यशाली था। He died for the sake of our father, he died वह मर गया, फॉर यानी के लिए, द सेक, सेक यानी होता है के खातिर, के लिए उसे सेक बोलते हैं ना, सेक ऑफ आवर फादर, हमारे पिताजी के लिए, पिताजी के खातिर वो मर गया, बोलते हैं ना सेक ऑफ गॉड, है ना, गॉड सेक, ऐसे हम बहुत सारे english में आपने सुना होगा, तो वहां पे सेक का मतलब के, के, आ, क्या बताया था मैं अभी, के खातिर, है ना। He is the luckiest of us all, वह सबसे ज्यादा लकीएस्ट है, सबसे ज्यादा किस्मत वाला है हम सभी में। नाउ अब Shiv Sharma said to his third son, Shiv Sharma ने अपने दूसरे बेटे से कहा, देखिए पहले से क्या कहा था, अपनी माँ के टुकड़े टुकड़े करके फेंकने को उसने बात मान लिया, दूसरे को उस, अ, सुंदर औरत को लाने के लिए बोले थे तो इसने सिर कटवा दिया। अब ये तीसरे बेटे से बोलता है धर्म शर्मा से, take the head of your brother, अपने भाई के सिर को ले, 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 ले जाओ, and make him alive again, और उसे फिर से जिंदा कर दो। धर्मा शर्मा, है ना, तो धर्म शर्मा ने क्या किया, टुक द हेड, सिर लिया, ऑफ हिज ब्रदर, अपने भाई का, and join it to the body, और शरीर में जोड़ दिया।
Then he prayed to Yamraja, Yamraj होगा, तब उसने प्रेड यानी प्रार्थना की यमराज से। Who appeared and gave life to Ved Sharma, who appeared जो अपीयर्ड यानी प्रकट हो गए, एंड गेव लाइफ और जीवन दिया वेद शर्मा को, और वेद शर्मा को जीवन दे दिया, क्योंकि ये लोग सब तपस्वी थे, तपस्या करके तो वे वो सब यमराज आ गए और उन्हें जिंदा कर दिया, उसके भाई को जीवित कर दिया। Dharma Sharma also prayed for his devotion, Dharma Sharma ने ऑल्सो ने भी प्रेड प्रार्थना की, for his devotion to father, अपने पिताजी के समर्पण स-, सम-, भक्ति के लिए, and salvation of the soul after his death. Salvation यानी क्या होता है? साल्वेशन का मतलब होता है, हम इसे कहते हैं मोक्ष, है ना। तो उसने अपने पिता की भक्ति और उनकी मोक्ष, है ना, उसके, उनकी आत्मा की मोक्ष की प्राप्ति आफ्टर हिज डेथ, उनकी मौत के बाद मांगा कि भाई यदि मेरे पिताजी की जब भी मौत हुई ना, मोक्ष मिले। मोक्ष यानी क्या होता है? यानी जो हमारे, अ, हिंदू धर्म में आप सभी जानते हैं कि जो जन्म ले रहा है वो मरेगा, मरा है तो फिर जन्म लेगा, फिर जन्म लेगा। तो जब मोक्ष की प्राप्ति होती है तो जन्म मरण के ये जो, अ, चक्र है उससे दूर हो जाते, बार बार जन्म लेने मरने का झंझट खत्म, मोक्ष मिल जाता है। तो बोले कि मुझे ये चाहिए, वो भी मांग लिया। As per his prayer, as per यानी के अनुसार, his prayer उसके प्रार्थना के अनुसार यमराज ने ग्रांटेड, ग्रांटेड यानी होता है रजामंदी दे देना, यानी सहमति देना, है ना। द बून, बून यानी होता है बून का मतलब वरदान, वरदान दे दिया, स्वीकृत कर दिया धर्म शर्मा को। He return to his house, वह लौटा अपने घर, अलोंग यानी साथ में, विथ हिज ब्रदर अपने भाई के साथ, वेदा शर्मा। और वो वेद शर्मा जिसने अपना सिर काट दिया था ना, उसके साथ धर्म शर्मा अपने घर वापस आ गया उसको जिंदा करके। अब देखिए ये तीसरा बेटा भी पास हो गया। Now Shiva Sharma said to his fourth son, अब शिव शर्मा ने अपने चौथे बेटे से कहा, चौथे बेटे vishnu sharma से कहा। अब vishnu sharma की बारी आ गई। I want to live, मैं जीना चाहता हूं, विद दिस ब्यूटी, इस सुंदरता के साथ, and also want to drink amrit, और ऑल्सो यानी भी, वांट टू ड्रिंक और अमृत भी पीना चाहता हूं, तो ऑल्सो यानी भी और अमृत भी पीना चाहता हूं, to be curse of all disease, है ना, सॉरी क्योर्ड, क्योर्ड का मतलब होता है इलाज हो जाना, है ना, और सभी बीमारियों का, ताकि सभी बीमारियों से मेरी इलाज हो जाए, मतलब मैं ठीक हो जाऊं सभी, है ना। और go to the heaven, heaven यानी तो स्वर्ग, स्वर्ग जाओ, एंड कलेक्ट द अमृत, और अमृत कलेक्ट यानी इकट्ठा कर लो या फिर ले आओ, उसे कलेक्ट करना बोलते हैं, अमृत ले आओ, फ्रॉम गॉड इंद्रा, भगवान इंद्र से अमृत ले लो, जाके कलेक्ट कर लो भाई, कलेक्शन करने जाओ। When Indra saw vishnu sharma, जब इंद्र ने देखा vishnu sharma को, कमिंग टू हेवन यानी स्वर्ग आते हुए, ही सेंट मेनका, उसने भेजा, सेंड का डी का टी हो गया सेकंड फॉर्म में, उसने भेजा, मेनका को भेजा। मेनका आपको पता है जिसने क्या किया था, आ, विश्वामित्र का तपस्या भंग कर दी थी। टू स्टॉप हिम, उसे रोकने के लिए। सी लेड, लेड यानी होता है ऐसे लेट जाना, waiting on his way to heaven, और वो लेट गई इंतजार करते हुए स्वर्ग में उसके आने का।
दो, दो यानी हालांकि, शी वॉज ब्यूटीफुल, वो बहुत सुंदर थी, एंड अट्रैक्टिव और आकर्षक थी। vishnu sharma paid no heed, vishnu sharma no heed यानी क्या होता है, ध्यान नहीं देना, उसने ध्यान नहीं दिया, टू हर यानी उसकी तरफ, उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया, जबकि वो बहुत क्या थी, सुंदर थी, अट्रैक्टिव थी, फिर भी vishnu sharma ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। Menaka said to him, Menaka ने उससे कहा, I was waiting for you, मैं आपका इंतजार कर रही थी, पास्ट कंटिन्यूअस से रहा था, रही थी, वॉज एवर के साथ एनजी फॉर्म। बट लेकिन you did not pay any attention to me, लेकिन आपने मेरे तरफ कोई भी अटेंशन यानी ध्यान नहीं दिया, बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। vishnu sharma रिप्लाइड, vishnu sharma ने जवाब दिया, ओ ब्यूटी, हे सुंदरी, I know, मैं जानता हूँ, योर पर्पस, तुम्हारी पर्पस यानी क्या होता है, तुम्हारा जो कारण है, है ना, तुम्हारा उद्देश्य, तुम क्या करना चाहते हो मैं जानता हूँ। You had disturb the meditation of Vishwamitra, you had यानी हैड डिस्टर्ब, पास्ट परफेक्ट यानी दिया था, लिया था, चुका था, तुमने क्या किया था, डिस्टर्ब यानी परेशान कर दिया था, भंग कर दिया था, मेडिटेशन यानी ध्यान को, और विश्वामित्रा, ये भी विश्वामित्र बोलेंगे कि तुमने विश्वामित्र के ध्यान को भंग कर दिया था। But you will not be able to stop me, लेकिन तुम मुझे नहीं रोक सकती। एज क्योंकि I am devoted to my father, मैं अपने पिता के लिए समर्पित हूं। Do not try to stop me, मुझे रोकने की कोशिश मत करो, है ना। You sorry your beauty can not distract me, तुम्हारी सुंदरता मुझे विचलित नहीं कर सकती। डिस्ट्रैक्ट यानी क्या होता है, ध्यान भंग करना, विचलित कर देना, तो तुम्हारी सुंदरता मेरा ध्यान भंग नहीं कर सकती। एंड ही प्रोसीडेड, और वह प्रोसीडेड यानी था आगे बढ़ना, और वह आगे बढ़ गया टुवर्ड्स यानी की ओर हेवन, और वह स्वर्ग की ओर आगे बढ़ गया। देखिए मेनका ने रोका लेकिन नहीं रुका। इन द हेवन, स्वर्ग में, vishnu sharma requested for Amrit from Indra, vishnu sharma ने प्रार्थना की अमृत के लिए भगवान, ए, देव इंद्र से। बट लेकिन ही मेड एक्सक्यूज, उसने मेड यानी बनाया, एक्सक्यूजेस यानी होता है बहाने, बहाने बनाए। Indra also tired to trouble, ठीक है, इंद्र भी क्या हो गया था, ट्राइड, सॉरी ट्राइड यानी कोशिश की, ट्रबल यानी परेशान करने की vishnu sharma को। बट द डिवोटेड सन, लेकिन जो समर्पित बेटा था, वन ओवर ऑल द ट्रबल, सभी परेशानियों से वन ओवर यानी जीत हुई, वो सबसे जीत गया। जो जो परेशानियां लाता था ये पू-, जीत जाता था, क्योंकि भाई अपने पिता का भक्त है तो उसमें अलग शक्तियां रहती है। आफ्टर पेशेंसली रिक्वेस्टिंग, आफ्टर यानी क्या, पेशेंसली यानी क्या होता है, धैर्यतापूर्वक, है ना, धीरज से रिक्वेस्ट करने के बाद, विनय करने के बाद, for quite some time, quite some time यानी काफी समय, है ना, काफी समय के बाद vishnu sharma became furious, vishnu sharma became यानी हो गया, फ्यूरियस यानी अति क्रुद्ध हो जाना, बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाना, बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए। ही थॉट ऑफ थ्रोइंग, उसने फेंकने का सोचा, इंद्रा, इंद्र को ऑन द अर्थ यानी धरती में फेंकने का सोचा कि स्वर्ग से धरती में फेंक दूं। He decided to replace god Indra, उसने फैसला कर लिया गॉड इंद्र को रिप्लेस करने का, यानी उसकी जगह और किसी को लाने का, विथ सम अदर गॉड, दूसरे किसी देवता से, कि दूसरे किसी देवता को इंद्र बना दूँगा, इसको मैं नीचे फेंक देता हूँ। If he continue to harass him, यदि वो कंटिन्यू जारी रखता है। यहाँ पे देखिए हैरास का मतलब क्या होता है, हैरास का मतलब होता है हैरासमेंट है, सुने ना हैरासमेंट यानी परेशान करना। यदि वो मुझे परेशान करना बंद नहीं करेगा तो मैं क्या कर दूँगा, इसे सीधा जमीन पे फेंक दूँगा और किसी दूसरे को इंद्र बना दूँगा। लास्ट पेज बचा हुआ है, क्या हुआ कैसे हुआ देखिए, बस last page. Recognising vishnu sharma's fury, recognising यानी जानकर vishnu sharma के क्रोध को, Indra gave to, sorry, Indra gave the amrit to him, Indra ने उसे अमृत दे दिया। He said, उसने कहा, ओ सेंट, हे संत, सेंट को संत कहते हैं, सेंट थॉमस, संत थॉमस, एक्चुअल में संत है, सेंट सेंट बोल के अंग्रेज लोग हमारे बहुत सारे, अ, जो वर्ड्स है english संस्कृत के, उसका अपना english बना बना के चला रहे हैं और सब वही है। जैसे बोलते हैं ना क्रूल, हम लोग बोलते हैं क्रूर, बहुत क्रूर यानी होता है निर्दयी, उसी को लोग क्या बोल देते हैं क्रूल, ऐसे है ना, क्रूअल नहीं क्रूल, उसी को क्रूर बोलते हैं हिंदी में, निर्दयी बेरहम। I was just testing you, मैं सिर्फ तुम्हें तुम्हारी परीक्षा ले, है ना, मैं सिर्फ तुम्हारी क्या कर रहा था, परीक्षा ले रहा था। वह साथ एनजी फॉर्म रहा था, रही थी पास्ट कंटिन्यूअस tense, जस्ट यानी सिर्फ, मैं सिर्फ तुम्हारी परीक्षा ले रहा था। आई बेग योर पार्डन, मैं तुमसे माफी चाहता हूँ, फॉर द मिस्टेक्स, गलतियों का, मेड बाय मी, जो मेरे द्वारा किया गया, मेड, मेक का मेड हो गया, जो आपका पॉजिटिव वर्ब्स होता है। नोइंगली, जानबूझकर और या अननोइंगली, जानबूझकर या अनजाने में जो भी मैंने गलती की उसके लिए माफी चाहता हूँ। vishnu sharma gave the amrit, vishnu sharma ने अमृत दिया, टू हिज फादर, अपने पिता को। His father was very please, उसके पिताजी बहुत ज्यादा खुश हो गए। एक्चुअली, असलियत में, ही डिड नॉट नीड, उसे जरूरत नहीं थी अमृत की, एट ऑल यानी बिल्कुल भी। देखिए उन्हें अमृत की बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी, वो तो बस चेक करना चाहते थे ना। He was just testing his son, वो सिर्फ टेस्टिंग यानी परीक्षा लेना चाहते थे, परीक्षा ले रहे थे अपने बेटों की, फॉर देयर डिवोशन, उसके भक्ति की, टुवर्ड्स हिम, उसके ओर, उसकी ओर, यानी अपनी ओर जो उनकी भक्ति थी उसकी परीक्षा ले रहे थे कि ये लोग पास होते कि नहीं। They all passed his test, वे सभी, उन सभी ने क्या पास, पास कर लिया अपने परीक्षा को, तो सफल हो गए। He said to his son, उसने अपने बेटों से कहा, I am happy with you, मैं तुमसे खुश हूं। You may ask for anything you wish, तुम, यू मे आस्क, तुम मांग सकते हो जो भी तुम्हें चाहिए। The four sons demanded life their dead mother, चारों बेटों ने क्या किया, अपने जो मरी हुई माँ का जान, जीवन मांगा कि माँ को जिंदा कर दो। She immediately appeared there, वह तुरंत वहाँ पे प्रकट हो गई, क्योंकि एक्चुअल में वो तो मरी ही नहीं थी, ये लोग ऐसे जादू से दिखा देते। Shiva Sharma asked his son, Shiv Sharma ने अपने बेटों से कहा, to ask for one more boon, एक और, वन मोर बून, एक और वरदान मांगने का, चलो एक और वरदान मांग लो। द सन्स डिमांडेड दैट, बेटों ने मांग की, है ना। They should be relieve from the birth and rebirth cycle, है ना। Should be relieve यानी वो आजाद होना चाहते हैं जन्म और पुनर्जन्म के इस साइकिल यानी चक्र से, जन्म पुनर्जन्म के चक्र से हमें आजाद कर दीजिए। एंड डिजायर्ड, और डिजायर्ड यानी इच्छा थी, साल्वेशन ऑफ their souls, और अपने आत्मा की मोक्ष, मोक्ष की प्राप्ति का उन्हें इच्छा थी। डिजायर्ड यानी इच्छा, मांग की। They wanted to be sent to Golok, वे चाहते थे टू बी भेजा, सेंड यानी भेजा जाना, टू गोलोक, वो गोलोक जाना चाहते थे कि हमें गोलोक भेजा जाए। प्लेस ऑफ गॉड, एक्चुअल में कृष्ण है, विष्णु कृष्ण एक ही है। प्लेस ऑफ गॉड कृष्ण, भगवान कृष्ण के जो लोक है उसे गोलोक कहते हैं। भगवान विष्णु का लोक को तो वैकुंठ, वैकुंठ लोक कहते हैं, है ना, ऐसे है। अब ये थोड़ा सा मिस्टेक ये लोग कर लेते हैं। Shiva Sharma granted their wish, Shiv Sharma ने ग्रांटेड यानी सहमति दे दी, देयर विश उनकी इच्छाओं को पूरा कर दिया। लॉर्ड विष्णु अपीयर्ड, भगवान विष्णु प्रकट हुए, ऑन हिज गरुड़ा, गरुड़ में प्रकट हुए, गरुड़ उनकी सवारी थी, है ना, जो पक्षी गरुड़ होता है। And took all the sons with him, और सभी बेटों को अपने साथ ले गए। This way, इस प्रकार से, the four son got salvation, चारों बेटे को गॉट यानी प्राप्त हुआ, साल्वेशन यानी मोक्ष की प्राप्ति हुई, फॉर their souls, अपने आत्माओं के लिए, because of their devotion, because यानी के कारण, है ना, देयर डिवोशन उनकी भक्ति, टुवर्ड्स their father, अपने पिता की ओर उनकी भक्ति के कारण उन चारों को मोक्ष की प्राप्ति हो गई। तो भाई ये थी आज की स्टोरी, चारों बेटों की जो भक्ति थी कि जो बोलते थे अपने पिता के लिए वो सब उन्होंने किया, बिल्कुल भी सवाल नहीं किया क्यों, कैसे, आप क्यों शादी करना चाहते हो, मैं ही शादी कर लेता हूँ, मैं क्यों अपना सर, सर काटूं अपने पिता के लिए, बिल्कुल भी नहीं। तो इसलिए तो उन्हें ऐसे मोक्ष की प्राप्ति में, मोक्ष ऐसा नहीं मिलता, मोक्ष आजकल तो किसी को मिलेगा ही नहीं लगता है, क्योंकि लोग मोक्ष किसे मिलेगा जो ना कभी झूठ बोला है, ना कभी कुछ बुरा किया है, ना मन में खोट है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता आजकल। और ना तपस्या नहीं करते हैं आजकल, भगवान का नाम लेने का टाइम है नहीं दिन में, तो मोक्ष की प्राप्ति कहाँ से होगी। और मोक्ष के लिए बहुत तपस्या करना पड़ता है। तो इन्होंने देखिए पिता की बात मानी, जो जो बोले सब किया और अंत में इन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई। तो आप भी आज्ञाकारी बनी है अपने पिता की, है ना, हर बात मानिए, लेकिन हर बात का मतलब आपको पता है कि हर बात का मतलब क्या होता है, ठीक है। यानी कि जो भी बात सही है, कि वैसे भी कोई पिता गलत बात तो करने के लिए बोलेंगे नहीं, लेकिन आज्ञाकारी का मतलब यही होता है कि यदि, और हर पिता अपने बच्चे को अच्छे राह पे ले जाना चाहते हैं, कुछ कुछ अपवाद रहते हैं जो खुद गलत है, बच्चों गलत रास्ते पे ले जाते हैं कि कमाएंगे हमारे लिए, चोरी करेंगे, तो वैसी बात नहीं मानना है भाई, है ना। आज्ञाकारी होने का मतलब क्या है कि पिता की जो हर उचित बात है सबको हमें मानना चाहिए। तो ये थी आज की स्टोरी, थोड़ी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। पीडीएफ कल नहीं दे पाया था, आज प्रोवाइड कर दूंगा, अभी मैं सेंड कर देता हूँ, इसका भी पीडीएफ दे दूंगा ताकि फिर से पढ़ के इसका ट्रांसलेशन कर सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। नए हैं तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे।